नमस्कार मित्रों, जय हो सनिदेव महराज दोस्तों स्वागत्याब शभी का आपके अपने यूटियोब चैनल में एक बार फिट से एक नई और ताजा वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं 12 अगस्त शनिवार आपके राशी के महाराशी फल के बारे में की 12 अगस्त शनिवार के दिन आपके लिए कैसा रहेगा इस दिन कैसी स्थतियों का नर्माण होगा इस दिन कौन सा कार्य आपके लिए भाग इशाली होंगी ग्रहों के स्थिक ऐसी रहेंगी क्या क्या योग बनेंगी और इन सभी का अशर आपके राशी पर क्या होगा साथी साथ जानेंगी इस दिन आपका शुबरंग और सुब अंक क्या रहेगा कितना प्रतिशत भागी आपका साथ देगा लेकिन उश्य पहले आज के ग्रह गोचर और पंचाम के बारे में जान लेती हैं दोस्तों आज दिनांक 12 अगस 2023 दिन सनिवार तिथी कि गरबात करे तो क्रश्न पक्ष की द्वादशी तिथी 6 बजकर 31 मिनट तक रहेगा और नक्षत्र है आद्रा आज का अविजित महुर्द का समय दोपहर 12 बजकर 6 मिनट से 12 बजकर 58 मिनट तक रहेगा आज का राहुकाल अरधात दिन का अशुब समय नौ बजकर 18 मिनट से 10 बजकर 55 मिनट तक रहेगा दोस्तों इस राहुकाल में कोई भी नए कामों की शुरवात ना करें अब बात करते हैं शोरिय और चंद्रमा की तो सोरिय करकराशी में ही विराजमान है और चंद्रमा मिथ थुन राशी में संचार करेगा पूरे दन्राद आईए बात करते हैं आपका देनिक राशी फल और यहाँ प्रेडिक्शन आपके चंद्रराशी पर आधारित है ब्रिश्चिक राशी बालू देखिए दोस्तों अगले इन 24 घंटे में आपके घर किसी नए महमान का आगमन ह और यहाँ मा लक्षमी का शुब संकेत माना जाता है किसी भी घर में महमान का आना यानि भगवान आपके घर आने का समान हुआ इसलिए महमान को भगवान के समान माना गया है इसके फल्सावरूप अगले 24 घंटे में नविन कारी प्रनालिश सम्मंधित योजनाई बनेगी और वहाँ काफी सफल भी होंगी और देनिक आय में कुछ इजाफा होगा परन्तु आपको धैरी बनाई रखना होगा कोई भी चीज में जल्दबाजी आपको नहीं दिखाना है इस बात हमेसा ध्यान में रखेगा जो भी होता है अच्छे के लिए ही होता है और इस वर हमार के लिए करती है अपनी तरब शे जान भुष कर कोई भी गलतिया नहीं करनी है बहुत जादा सावधःन बहुत जादा शतर क्रेहने के बावजुत अगर वो गलतियां हो जाती है तो इश्वर हमारे भले के लिए ही कर रहे हैं हमें उस चीज को लेकर टेंशन चिंता नहीं करनी है इस दौरान अगले 24 गंटी में कोई भी महत्पूर्ण सुब समाचार आ सकता है आपके पिछले कुछ समय से अपने क्यारियर तेथा नेजी जीवन सम्बंधित किये गए प्रयाशन का फल मिलने का समय आ गया है ऐसा घटना करम बनेगा कि आपको कोई बड़ी सफलता हाथ लगेगी जिससे आपके साथ साथ पूरा घर परिवार भी खुशी से सराबोर रहेंगी और काफी ज़्यादा खुशहाल नदर आएंगी आपको प्रयाशन और परिस्रम को अपने सेलियर ध्यान से देखेंगी और वे आपके जवर्जस्त समर्थन भी बन पाएंगी इसके उपरांथ आपके दुश्मन आज और सहाई अनुभव करेंगे लेकिन आपको उनसे फिर भी सावधान रहना होगा क्योंकि वो अपनी जो निगाहे हैं आपके उपर बनाए हुए हैं आपको थोड़ा सा सावधान और सतरक रहना होगा जो कि आपके लिए ही अच्छा रहेगा इसके उपरांथ आज माहल में ही रोमांश बिख्रा हुआ है आज बहुत सारे मनुरंजन और मज़िदार आमदनियों के संपर्क में आएंगे और इनमें किसी एक के साथ मुलाकात सार्थक सावित हो शकती है जिनका संबंद पहले से बहुत अच्छा है वे अपने पुराने संबंद में ही अंतरंग डिनर या फिक्निक पर जाकर एक नई जान फुक वाएंगे और आपका पार्टनर पिछले कई दिनों से बहुत खिचा-खिचा अनुभव सा कर रहे हैं और बहुत जारा जो है टेंस बहुता का फल भी अब मिलने का समय आ गया है देखिए दोस्तों पिछले समय में जो आप महनत किये थे उसका फल अब आपको मिलने वाला है दिन के अंत में प्रमुक वित्य लाप की भी संभावना है जो अपने इमानदारी और कड़ी महनत से अर्जित की है लेकिन आपको क समय दारियों और कर्तव की भावना से कारी नहीं करना है बलकि अपने कारियों को करने में सहाई की भावना विक्सित करें ताकि आपको कारी करते हुए आनंद की प्राप्ति हो और तन्मन से कारी करें देखिए दोस्तों अगर सच्चे हिरिदय से आप सच्चे तन्मन से कार करेंगे उस काम में आपको सफलता भी मिलेगी और काम आपका सफल भी होगा जितना भी काम करें आप अपने सच्चे रिदय से करें और खुशी से करें क्योंकि जो खुशी से करेंगे वही काम आपका सफल होगा इसके उपरांत आपके लिए जो समय होंगी आपके दिन चर्या बहुत अच्छा कारी करने का काफी दबाव होगा लेकिन आपको यहाँ समझने की जरुवत है यहाँ समझने की आवशक्ता है कि ज्यादा दबाव आपके खुद के तैक किये हुए उचे मानकों के कारण है इमानदारी और इकागरता आपको बहुत आगे तक ले जाएगी इसलिए कामों में आपको हमेशा इमानदारी से कारी करना है लेकिन अपने आदर्सों और यकीन पर कायम रहे यही आपके लिए अच्छा रहेगा आप पूरे मन से शुन्दर और फिट दिखना चाहती है हाला कि इस लक्ष को पूरा करने के लिए आप एक पार्टनर की सायता जरूर ले एक बार अपनी फाइट जो है डाइट की समिक्षा दोबारा कर ले क्योंकि उसमें कुछ ऐसा होशकता है जिससे दिखने में आपको अलर्जी हो जाए और सलह का पालन कम हो आपको वर्क आउट अधिक करना है सुभा का जो है सेर भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा आज का दिन संबन सुधारने और पुराने गलत फहमियों को असपस्ट्रोप से दूर करने के लिए एकदम सही समय है आप एक ऐसे व्यक्ति से मिल सकते हैं जो आप से कहीं दूर हो गया था आप से बहुत दूर चला गया था इस बात की संभावना है कि प्यार पुरान की दिवान की आपके मन में दोबारा जग उठे अतीत और वर्तमान के रिष्टों का संतुरन आधा आज आपके दिन का सबसे बड़ा चुनौति पुरुन कारी होगा आपका चुनौति पुरुन समय खत्म हो गया है अपने सफलता पुर्वक बाधाओं को पार कर लिया है जो की भागे ने आपके उपर फेके थे इसलिए ये बहुत अच्छा समय है कि आप अपने आपको शांत बनाए रखें इसके अलावा आप आराम करने के भी मुद्रा में आ सकती है क्योंकि कारीय का दबाव आपके कारिस्थल पर काफी घत्म हो गया है अच्छा कारी परदर्शन आपके वित्य लाव मार्ग भी खोलेगा लंबी अवधी निवेश पैसे का भी निवेश करने के लिए यहाई एक अच्छा समय है खुल मिलाकट समय आपके लिए बहुत बढ़िया है दोस्तों अपना किमती वक्त देने के लिए वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद दिन आपका शुब हो मंगल मै हो अब बात करती हैं शुबरंग और शुब आंक की तो आज आपका शुबरंग है आसमानी कलर और सुब अंक है शात भाग्य साथ देगा तक्रीबन 78 प्रतिसर तो रोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें धन्यवाद दिन आको